हेलो व्यूअर्स, मैं कशिश और स्वागत है आपका next9life में। ये तो सभी लोग जानते हैं कि सलमान की ज़िंदगी में बहुत सारी लड़कियां आई और बहुत सारी लड़कियां गई, लेकिन शादी किसी से ना हो पाई। जी हाँ, लेकिन क्या ये किसी को मालूम है कि salman khan का पहला प्यार कौन था? तो उस बात पर हम बात करने जा रहे हैं आज के आखिरकार salman khan की ज़िंदगी में ऐश्वर्या राय से लेकर कैटरीना कैफ तक बहुत लड़कियां आई, लेकिन आखिरकार उनका सच्चा और पहला प्यार क्या था? कहा जाता है ना कि पहला प्यार ही सच्चा होता है या फिर आखिरी प्यार सच्चा होता है, और आखिरी तो हम सलमान का देख ही चुके हैं कैटरीना कैफ, जो अपनी शादी के बंधन में बंध चुकी है विकी कौशल के साथ। लेकिन अगर सलमान के पहले प्यार की बात की जाए तो बता दें आपको कि सलमान हमेशा से स्कूल देन कॉलेज में जाते थे। कॉलेज में उन्होंने जाना शुरू किया तो कॉलेज में बहुत सारे लड़के और बहुत सारी लड़कियां भी होती हैं। वहीं पर सलमान के कुछ लोग दोस्त भी बने, उनमें से एक थी शाहीन जाफरी। जी हाँ, शाहीन जाफरी ये सलमान की दोस्त हुआ करती थी, लेकिन वो दोस्ती ना जाने कब मोहब्बत में बदल गई ये भी पता ना चला और दोनों एक दूसरे से प्यार भी करने लगे। और यहाँ तक कि दोनों एक ही धर्म के थे तो परिवार वाले एकदम राज़ी हो गए और शादी के बाद भी पूरे तरीके से तय हो गई थी और दोनों भी बहुत खुश थे एक दूसरे के साथ। ये सलमान का पहला प्यार था और उसके बाद इनके बीच में काफ़ी ज़्यादा बातें होने लगी, मिलना मिलाना होने लगा, क्योंकि शादी तो तय हो चुकी थी। लेकिन आखिरकार उनसे भी बाद में शादी क्यों नहीं हो पाई, तो ये बात भी आपको बता देते हैं कि जब दोनों कॉलेज में पढ़ रहे थे तब इन दोनों की उम्र महज 19 या 20 साल रहा, रही थी। तो उस दौरान ही जब कॉलेज पास आउट होने वाला था तो तब शाहीन जाफरी की जॉब एयरलाइंस में लग गई थी और एयरलाइंस में लगने की वजह से वो सलमान से दूर चली गई थी और दूर जाने की वजह से उनके बीच का कनेक्शन टूटता चला गया और उसकी वजह से ही सलमान काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस्ड हो गए थे। लेकिन तभी उनकी ज़िंदगी में एक और लड़की आई और उस लड़की ने सलमान को सहारा दिया और तब भी उन दोनों के बीच बहुत प्यार था। सलमान पूरा दिल दे बैठे थे उस लड़की को और जब घर में शादी की बात भी हुई, यहाँ तक कि दूसरी लड़की के साथ भी शादी की बात हो गई थी, और जब शादी की बात हुई तो परिवार वाले उस चीज़ के लिए भी मान गए। बता दें कि वो दूसरी लड़की कोई और नहीं, वो संगीता बिजलानी थी। जी हाँ, जो अभी भी salman khan की दोस्त है। लेकिन इन दोनों के बीच लगातार टकराव होने लगे और टकराव होने की वजह से दोनों अलग हो गए और शादी नहीं हो पाई। संगीता बिजलानी कोई और नहीं।